Hello friends, welcome back to my channel. चलिए आज हम बनाएंगे नवरात्रि स्पेशल बहुत ही टेस्टी दही वड़े, जो खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो दही वड़े बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे व्रत वाले चावल लिए हैं, जिनको हम स्वांग के चावल भी बोलते हैं, और आधी कटोरी यहाँ पे मैंने साबूदाना लिया है। और दोनों चीज़ों को हम एक बड़े बाउल में डाल देंगे और डालकर पानी डालकर इनको हम दो घंटे तक भिगोने के लिए छोड़ देंगे। तो पानी मैंने इसमें डाल दिया और पानी डालकर इसके ऊपर हम प्लेट दे देंगे और इनको अब हम दो घंटे तक छोड़ देंगे ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए। तो ये लीजिए, दो घंटे हो चुके हैं, प्लेट उतार देंगे और ये देखिए हमारे जो चावल और साबूदाना है वो अच्छी तरह से फूल चुके हैं और साबूदाना जो है वो हमारा सॉफ्ट भी हो चुका है। तो इनको अब हम ग्राइंड करेंगे। तो पानी को मैंने यहाँ पे निकाल दिया है और ग्राइंडिंग जार में डालकर इनको हम ग्राइंड कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें आप पानी डाल सकते हैं, लेकिन आप बिना पानी के भी इसको ग्राइंड कर सकते हैं। तो ये लीजिए, मैंने साबूदाना और चावल ग्राइंड कर लिए हैं। तो इनको अब हम बाउल में निकाल देंगे और बाउल में निकालने के बाद इसको हम हाथों से अच्छी तरह से फेंट लेंगे। ना ही इनमें हमने कोई बेकिंग पाउडर, ना ही कोई बेकिंग सोडा और ना ही इनो डाला है। हाथों से अच्छी तरह से फेंटेंगे, इसमें हवा भर जाएगी, जिससे हमारे जो वड़े हैं वो सॉफ्ट और फूले फूले बनकर तैयार होंगे। तो ये लीजिए, इनको मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है। तो इनमें अब हम एक कद्दूकस किया हुआ आलू डाल देंगे, साथ ही थोड़ी सी इसमें हम किशमिश डाल देंगे और साथ ही थोड़ी सी इसमें हम काली मिर्ची डाल देंगे और साथ ही थोड़ा सा इसमें हम नमक डाल देंगे और डालकर हाथों से अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये दही वड़े खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इस नवरात्रों में आप ये दही वड़े घर पर ज़रूर बनाकर खाएं। तो चलिए इनको हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने घी को अच्छी तरह से गर्म कर लिया है और वड़े हम इनमें फ्राई करने के लिए डाल देंगे। और फ्राई करते वक्त यहाँ पे हम गैस का फ्लेम हाई और मीडियम रखेंगे और हाई और मीडियम फ्लेम के बीच में इनको हम अच्छी तरह से फ्राई होने देंगे। तो दो तीन बार इनकी हम बीच में से अच्छी तरह से साइड चेंज कर लेंगे और साइड चेंज करके दोनों साइडों से अच्छी तरह से इनको हम फ्राई होने देंगे। तो ये लीजिए, वड़े हमारे फ्राई हो चुके हैं। इनके ऊपर कलर भी बहुत बढ़िया आ चुका है। चलिए इनको अब हम निकाल लेंगे और बाकी हमारे पास जो बैटर बचा है इनके भी हम इसी तरह से सारे वड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, सारे वड़े मैंने यहाँ पर बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो ये देखिए, हमारे वड़े जो हैं वो बहुत ही सॉफ्ट और अंदर से अच्छी तरह से पककर तैयार हो चुके हैं। तो इनको हम पानी में डाल देंगे। तो 10 मिनट तक इसको मैंने पानी में इस तरह से भिगोकर छोड़ दिया था। हाथों से इस तरह से हम इनको प्रेस करके इनमें से पानी निकाल लेंगे और पानी निकाल के इनको हम प्लेट में रखते जाएंगे। बहुत ज़्यादा इनको हम सख्त हाथों से प्रेस नहीं करेंगे। तो ये लीजिए, प्लेट में निकालने के बाद इसमें के ऊपर हम बॉयल किया हुआ और कटा हुआ आलू डाल देंगे आलू को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और इसके ऊपर अब हम दही डाल देंगे। तो दही यहाँ पे मैंने मीठी दही यूज़ की है। तो दही डालने के बाद इसके ऊपर हम हरी व्रत वाली चटनी डाल देंगे। तो ये मैंने पुदीने की चटनी घर पर बनाकर तैयार की है और इसके ऊपर अब हम मीठी व्रत वाली चटनी डाल देंगे। तो इसके ऊपर थोड़ा सा नमक डाल देंगे और साथ ही इसके ऊपर हम थोड़ी सी लाल मिर्ची बार डाल देंगे और थोड़ी सी इसके ऊपर हम काली मिर्ची डाल देंगे और इसके ऊपर हम थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल देंगे। तो ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी हमारा दही वड़ा जो है बनकर तैयार हो चुका है। तो इस नवरात्रि आप भी इसको ज़रूर बनाइए और खाइए। बताइए आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।